हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में School में एडमिशन लेना चाहते हैं, आज की इस वीडियो में Jamia Millia Islamia के School admission प्रोसेस 2024 के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर हम क्लासेस की बात करें तो चाहे वो क्लास प्री हो, नर्सरी हो, फर्स्ट हो, सिक्स, नाइन्थ और एलेवेंथ, एलेवेंथ में भी साइंस, आर्ट्स एंड कॉमर्स, इन सभी के एडमिशन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। आपके जितने भी डाउट्स है, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपके सारे डाउट्स इस यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि मैंने कई सारे लोगों के डाउट्स देखा है, लोग कहाँ पे प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं उसको भी इस वीडियो में हम कंक्लूड किए हैं। जैसे कि फॉर्म्स को लेकर, एंट्रेंस एग्जाम्स को लेकर, सिलेबस को लेकर, हॉस्टल फैसिलिटी हो गया, एज लिमिट हो गया, ये कुछ कोर सवाल हैं जो कई सारे स्टूडेंट का है। इस वीडियो में सारा जवाब आपको मिलेगा। अगर आप एक स्टूडेंट है या फिर पेरेंट्स है या गार्जियन है तो इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि अल्टीमेटली ये सभी को हेल्प करेगा, क्योंकि यहाँ पे सब्सक्राइबर सभी हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है और सर्च कर लेना है jmicoe.in। जैसे जब सर्च करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इसके बाद आपको इस वाला जो टॉप पे जो लिंक आ रहा है आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है और इस पर जैसे जब क्लिक करेंगे Jamia के ऑफिशियल वेबसाइट, यानी जो भी स्टूडेंट School के फॉर्म के इंतजार में है, अगर उनको कन्फर्म होना है या फॉर्म के बारे में जानना है तो ये Jamia का ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर क्लिक करते ही आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। एक बात और ऐड कर दें, कई बार लोग गूगल पर जाकर सर्च करते हैं Jamia फॉर्म। आप गूगल पर ना सर्च करके डायरेक्ट ये सर्च करिए कि Jamia के वेबसाइट पे एक्सेस करिए, क्योंकि डिटेल जो ऑफिशियल डेटा होता है वो उसके वेबसाइट पे होता है, ना कि क्रोम पे। कई बार लोग गूगल पे कुछ भी सर्च करके और वो कंफर्म हो जाता है कि फॉर्म आया चला गया, बट अगर आप वेबसाइट पे जाएंगे तो वेबसाइट पे ही पता चल पाएगा। तो जब आप सर्च करेंगे इस तरीके का इंटरफेस आएगा जो मुझे दिख रहा है। अब यहाँ पे पहली बात यह कि आपका फॉर्म आज के डेट, यानी आप आपका मालूम है कि अभी लास्ट जैन चल रहा है और अभी आपके फॉर्म से नहीं आए हैं, तो जो भी स्टूडेंट या पेरेंट्स या गार्जियन इस इंतजार में कि फॉर्म कब आएगा, तो मैंने कई बार बताया और फिर से आज बता रहा हूँ कि आपका फॉर्म वही लास्ट फाइव से मार्च के मंथ जो है आपका फॉर्म्स का रहेगा School का। और बाकी एंट्रेंस की रहा बात, क्योंकि फॉर्म्स के बारे में ये एक्सपेक्टेड डेटा इसी के बीच में, इससे पहले मुश्किल होगा, मतलब लास्ट फाइव से मार्च मार्च का जो मंथ है वो फॉर्म फॉर्म आने का टाइम है और एटलीस्ट वन मंथ टाइम मिलेगा फिल करने का। आ, इस वजह से मैंने क्या, क्योंकि कई स्टूडेंट परेशान रहते हैं, मैंने व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया क्लास वाइज। आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, अल्टीमेटली फ़ायदा आपको मिलेगा। मतलब कोई भी updates आता है फॉर्म्स को लेकर, एंट्रेंस को लेकर, या कोई भी अपडेट आता है चाहे वो रिजल्ट को लेकर, तो आपको वहाँ पर ज़रूर मिल जाएगा। इसलिए उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन कर रखा है। अब आते हैं सेकंड पॉइंट पर। ये आपको फॉर्म के बारे में एक्सपेक्टेड डेट और वही एंट्रेंस की बात करें तो उसके बाद एटलीस्ट फॉर्म फिल करने के बाद एटलीस्ट वन मंथ टाइम मिलता है आपको तैयारी करने का, एटलीस्ट उतना गैप मिल जाता है। तो रहा सवाल एंट्रेंस एग्जाम का, तो मिड अप्रैल से मई के फर्स्ट वीक तक आपके इसके बीच में आपका एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगा। फॉर्म और एंट्रेंस के बारे में मैंने आईडी दे दिया। रहा सवाल अगर फॉर्म आएंगे तो कहाँ पता चलेगा, तो आपको इस एडमिशन वाले सेक्शन में ही School के फॉर्म लिख कर आएगा, आइकन आएगा। अब यहाँ पे कहीं भी School का आइकन नहीं आ पा रहा है, वो लिखा रहेगा कि क्लिक है to apply for Jamia school pre nursery first six ninth eleven, इस तरीके से लिखा रहेगा। अगर इस तरीके से लिखा हुआ है तो इसका मतलब आपका फॉर्म आ चुका है। तो अभी अगर आप देखें, अच्छा उसके साथ साथ मेंशन रहेगा टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर फाइव। अभी अगर आप देखें तो जितने भी लिंक है सब पे टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री लिखा हुआ है।
तो जब आपके फॉर्म आएंगे तो क्या लिखा रहेंगे, 2024-5 के नाम से स्कूल का फॉर्म लिखा रहेगा। तो मैंने आपको एक आईडी दे दिया कि फॉर्म अगर आएगा तो आपको एक तो ये है एडमिशन वाला सेक्शन में ही दिखेगा, हालांकि अभी तक आया नहीं है, बट आएगा तो ज़रूर पता चल जाएगा। ये मैंने आपको फॉर्म्स के बारे में बताया और कै-, कैसे पता चलेगा ये भी बता दिया। अब हम आपको बताते हैं एक एक करके जो आपके डाउट्स होते हैं और डिटेल में। इससे पहले कि इन्फॉर्मेशन कुछ दे, हम आपको, हम आप सभी को सजेस्ट करेंगे, अ, सबसे पहले Jamia का जो प्रीवियस ईयर का जो प्रोस्पेक्टस उसको पढ़ लीजिए, फिर आप कंफ्यूज होंगे। सिंपल सी बात है, प्रोस्पेक्टस वही रहता है, चीज़ें सब वही रहती है, सिर्फ चेंज होता है तो वो एंट्रेंस का डेट और फॉर्म का डेट, बाकी सारी चीज़ें वही रहेगा। इसलिए आप इस प्रोस्पेक्टस को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। फिर एक सवाल, इस प्रोस्पेक्टस को कहाँ एक्सेस करेंगे, तो वही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप ग्रुप बनाएगा वहाँ से एक्सेस कर लीजिएगा। देखिए, आप मैं भी कहेंगे कि ये तो आप प्रीवियस ईयर का बता रहे हैं, मैं इसमें बहुत ये करता तो इसको एडिट करके और मैं अगर 24 लिख देता या 24 ना लिख के साइड कर देता तो भी आप इस बात को मानते हैं कि चलिए फॉर्म से रिलेटेड जानकारी है। इसलिए आप इसको स्किप करिए और अपने पॉइंट जो इस वीडियो से आप क्या ले सकते हैं, गेन कर सकते हैं, उस पर फोकस करिए। अगर हम बात करें Jamia के अंदर जो स्कूलिंग है वो बताते हैं, जैसे मुशीर फातिमा नर्सरी स्कूल है जो कि प्री नर्सरी वालों के लिए और फर्स्ट वालों के लिए, Jamia मिडिल स्कूल है, इसके बाद Jamia सीनियर सेकेंडरी स्कूल है और Syed Abid Hussain senior secondary school है और Jamia गर्ल्स, यानी Jamia में टोटल 5 स्कूल है, 3 रेगुलर है और 2 सेल्फ फाइनेंस है। दो तीन रेगुलर का मतलब 3 में फ़ी बिल्कुल ही कम लगते हैं और जो 2 सेल्फ फाइनेंस में फ़ीस ज़्यादा लगते हैं, ये फ़र्क है। इसके अलावा आपको मालूम होना चाहिए कि Jamia जो है एक माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन है, यानी कि एक माइनॉरिटी स्टेटस मिला हुआ है और यहाँ पे रिजर्वेशन भी है। तो चलिए थोड़ा सा हम बात करते हैं कि पिछली बार जो एंट्रेंस हुआ था वो देख लीजिए, मई में हुआ था, तो इस बार भी आप उम्मीद रखें कि मई के आसपास में होगा। खैर अभी हम थोड़ा सा पहले आपको बताना चाहेंगे, फ़िलहाल हम आपको इससे पहले कि कुछ और आगे बताएं, हम पहले आपको प्री नर्सरी और फर्स्ट वालों को क्लियर कर दें। जो बच्चे क्लास प्री में एडमिशन लेना चाहते हैं, नर्सरी में एडमिशन लेना चाहते हैं या फर्स्ट में लेना चाहते हैं, इनका जो एडमिशन होता है वो होता है लॉटरी सिस्टम, लॉटरी के थ्रू। अभी लॉटरी कैसे लगेगा, मतलब आपको सबसे पहले Jamia का जो फॉर्म आएगा उसमें आपको फिल करना होगा, उसके बाद फिर आ, फिर एक डेट मिलेगा, आप सभी को एक ईमेल आएगा या मैसेज आएगा और उस मैसेज में मेंशन रहेगा कि आपका, आप सबका यानी सारे बच्चों का एक बार लॉटरी लगेगा और आपको ऑनलाइन चेक करना होगा। मतलब ये कि जो लॉटरी लगता है वो लाइव ऑनलाइन आप चेक कर पाएंगे कि हाँ भाई लॉटरी कैसे लगा और देख पाएंगे कौन बच्चे का सिलेक्शन हुआ नहीं हुआ। क्योंकि आप यहाँ पे देखिए ऑनलाइन लॉटरी लगेगा, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, साथ ये देखा रही है Parents may watch the live streaming of the draw of lots through a web link online which will be shared to them, यानी उन बच्चों को भेजा जाएगा और डेट भी मेंशन रहता है, मतलब जब फॉर्म आता है तो उसमें डेट बता दिया जाता है कि किस डेट में लाइव स्ट्रीमिंग यानी बच्चों का लॉटरी कब लगेगा वो मेंशन होता है। तो इतना तो समय आ गया कि आपका जो Jamia में प्री नर्सरी में जो एडमिशन होगा सिंपल फॉर्म फिल करना होगा और फॉर्म फिल करने के बाद कोई एंट्रेंस नहीं होता है, लॉटरी लगता है, लॉटरी में जिन बच्चों का नाम आता है उन बच्चों के बाद उनको एडमिशन मिलता है और उसके बाद फिर वही उनके क्लासेस स्टार्ट होते हैं। फिर उसमें आपके सवाल होंगे एज लिमिट का, तो वो हम आपका एज लिमिट इस वीडियो में हम क्लियर करेंगे, थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिए। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन काफ़ी डिटेल और इसमें कंप्लीट जानकारी होगी।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें, आप देख लीजिए जो मुशीर फातिमा जो School है वहाँ पे नर्सरी और केजी और प्री इन तीनों का क्लास चलता है, ठीक है। इसके अलावा जामिया मिडिल School की अगर हम बात करें तो वहाँ पे वन से लेके एट तक चलते हैं क्लास। और सीनियर सेकेंडरी की अगर बात करें तो नाइन टेन जो है सीनियर सेकेंडरी के अंदर, यानी सीनियर ये इतने सारे बिल्डिंग वहाँ पे हैं, इनमें जो चलता है वो नर्सरी केजी का मुशीर फातिमा में जामिया मिडिल School का वन टू एट तक चलता है, सीनियर सेकेंडरी में नाइन टू ट्वेल्व का चलेगा। और, और जो सेल सैयद आबिद सीनियर सेकेंडरी जो है सेल्फ फाइनेंस उसमें प्री से ट्वेल्व तक चलता है। प्री का भी वहाँ पे आ, क्योंकि अभी जो लॉटरी लगता है उसमें प्री और फर्स्ट वालों का है ना, ये इनका प्री और फर्स्ट वालों का जो क्लास चलता है वो इसमें ही चलता है। और नर्सरी वालों का तो आप मुशीर फातिमा में चलता है, जैसे मेंशन ही आप देख सकते हैं। इसके बाद सीनियर सेकेंडरी जो है उसमें क्लास नाइन जो गर्ल्स है सेल्फ फाइनेंस गर्ल्स के लिए उसमें भी है, देख लीजिए नाइन टेन का चलता है। और एक और सेंटर है बाल बालक माता सेंटर, इसमें nursery class first six and craft course ये सारे वहाँ पे चलते हैं। तो ये तो बेसिकली आपके मैं क्लास मतलब ये बताया कि भाई यहाँ पे कौन कौन से School हैं और उस School में कौन कौन से क्लासेस चलते हैं वो मैंने बताया। अब इसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको थोड़ा सा इन शॉर्ट में दे दूँ कि इनका ये क्लास का टाइमिंग रहेगा। अगर आप यहाँ पे एडमिशन मिलता तो ये आपका क्लास का टाइम रहेगा, आ, आपका यस विंटर में ये रहेगा और आपका नॉर्मल डे में इस तरीके, विंटर में टाइम चेंज होता है लेकिन नॉर्मल डे में वही सेवन ट्वेंटी से रहता है। ये हो गया। और अब इसके बाद जो है बताते हैं यहाँ से सबसे पहले थोड़ा सा हम नर्सरी वालों को क्लियर कर दें। नर्सरी में जो एडमि जो सीट्स है टोटल वन फोर्टी सीट्स हैं और इसमें जो एज लिमिट जो देखा जाएगा वो थ्री से फोर ईयर जो एज लिमिट आपका होना चाहिए एटलीस्ट तीन से चार साल के बीच में अगर बच्चा हो उसको नर्सरी में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और एज लिमिट का देख लीजिए इसके बीच का इसके आसपास में रहना चाहिए, ठीक है। और इसके बाद अगर आपको एडमिशन चाहिए होगा, मतलब एडमिशन के तौर पे अगर बात करें, चाहे वो प्री में चाहिए या नर्सरी में चाहिए या फर्स्ट में चाहिए, इन सभी के लिए अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो ये बेसिक डॉक्यूमेंट है जो आपको लगेगा, जैसे कि बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट और बच्चे का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, पेरेंट्स का पासपोर्ट साइज फ़ोटो और पेरेंट्स का आईडी प्रूफ, ये चार चीज़ देखिए ये हो गया, देख सकते हैं, बस ये बेसिक चीज़ चाहिए होता है। और जो आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उस फॉर्म का पेज भी, जो फॉर्म अप्लाई करेंगे उसको भी सबमिट करना पड़ता है। यहाँ पे सिर्फ चार ही डॉक्यूमेंट लगेंगे, कोई भी आईडी प्रूफ, बर्थ सर्टिफिकेट और स्टूडेंट का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, पेरेंट्स का पासपोर्ट साइज पासपोर्ट साइज फ़ोटो और इसके बाद फिर बर्थ सर्टिफिकेट। ये हो गया। फॉर्म अप्लाई करने का जो चार्जेज होते हैं वो आपके थ्री हंड्रेड समथिंग होते हैं। इसके अलावा मैं ये भी बता दूं कि मुशीर फातिमा में यानी जिस भी स्टूडेंट का प्री नर्सरी फर्स्ट में एडमिशन मिलता है उसको कोई हॉस्टल फैसिलिटी नहीं मिलता है। और अब इसका नेक्स्ट बात करें तो थोड़ा सा अब स्टार्ट करते हैं क्लास। यहाँ पे कुछ बेसिक डिटेल है, जैसे सिंपल सी बात है, फिर आपका एक सवाल होगा कि फॉर्म फिल करने टाइम डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा फॉर्म फिल करने टाइम। तो मैं पहले ही बता दूं, फॉर्म फिल करने टाइम जो लगेगा बेसिक, जैसे आपके पास मोबाइल हो गई, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपके फादर्स नेम, मदर्स नेम, आपका एड्रेस, आपका मतलब एड्रेस हो गया, ये बेसिक चीज़ें। इसके अलावा आप कौन से School में पढ़ रहे हैं वो, और बस ये बेसिक चीज़ें लगेंगे। इसके अलावा कोई बर्थ सर्टिफिकेट अभी नहीं, एडमिशन के टाइम में बर्थ सर्टिफिकेट लगता है, मार्कशीट भी नहीं लाएगा, लेकिन उन मार्कशीट उन बच्चों को लगेगा जो पास आउट हो चुके हैं, जो अभी पढ़ रहे हैं उनको मार्कशीट नहीं लाएगा। जैसे आप कैसे समझेंगे, मान लीजिए कोई स्टूडेंट सिक्स में कोई स्टूडेंट सिक्स में एडमिशन लेना चाहता है और अगर अभी वो फिफ्थ में, यानी अभी 2024 के में अभी अभी आज के डेट में वो वो फिफ्थ में है, तो उसको मार्कशीट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, एडमिशन के टाइम में ज़रूरत पड़ेगा, फॉर्म के टाइम में मार्कशीट ज़रूरत नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर कोई बच्चा मान लीजिए कि कोई नाइन्थ में एडमिशन लेना चाहता है और वो बच्चा जो है एट पास आउट हो चुका है टू टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ही, तो ऐसे में वो एक साल का गैप है उसका, उस केस में उसको मार्कशीट देना पड़ेगा। बस यही है और कुछ नहीं है। बाकी आप किस School में पढ़ते हैं आपको मालूम ही है, तो ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत भी नहीं है। ये कुछ है। हालांकि मैंने एक वीडियो बनाया है कि फॉर्म फिल करने टाइम क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा। हम उसका एक प्लेलिस्ट बना चुके हैं यानी School के नाम से, उसमें आप है। अब हम बात करते हैं कि Jamia के अंदर रिजर्वेशन है, और अभी हम ये जो रिजर्वेशन बताने वाले वो सभी क्लास के लिए है, मतलब pre nursery first six ninth eleven सब के लिए है। तो देखिए तीस परसेंट सीट्स है मुस्लिम मुस्लिम लोगों के लिए रिजर्व है, यानी जो मुस्लिम कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जो मुस्लिम है इंडिया में। टेन परसेंट मुस्लिम ओबीसी के लिए और टेन परसेंट मुस्लिम गर्ल्स के लिए। फिफ्टी परसेंट जो सीट्स है वो मुस्लिम के लिए रिजर्व है, बाकी जो है वो समझिए इन जनरल है या जनरल के लिए, ऐसे कह सकते हैं जनरल के लिए, बाकी जो रिमेनिंग हुआ। अब नेक्स्ट अगर बात करें तो इसके अलावा वैसे जिनका डिसेबिलिटी जो हो उनको भी रिजर्वेशन पाँच परसेंट का मिलता है। इसके अलावा जो रिजर्वेशन है जैसे कश्मीरी माइग्रेंट या कश्मीरी माइग्रेंट को भी यहाँ पे, जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट को भी, कश्मीरी माइग्रेंट को भी रिजर्वेशन यहाँ पे मिलता है। ये हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये इन्होंने कुछ परफॉर्मा आगे दे रखा है कि किसको कैसे बेनिफिट मिलेगा। अब हम नेक्स्ट अगर इस नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं जो आपसे रिलेटेड है। इसके अलावा ये है कि स्पोर्ट्स के थ्रू भी Jamia में एडमिशन मिलता है। स्पोर्ट्स के थ्रू जो मिलेगा कौन-कौन से बच्चों को मैं वो बता दूं, जो स्टूडेंट क्लास नाइन्थ या क्लास इलेवन में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको स्पोर्ट्स के थ्रू भी एडमिशन मिलता है। स्पोर्ट्स में कौन-कौन से एरिया है, जैसे फुटबॉल, हॉकी, बास्केटबॉल, क्रिकेट, इनमें से किसी में भी अगर आप हैं तो आपको एडमिशन मिल जाएगा। ठीक है। इसमें आपका कौन सा एरिया चूज़ किया देखा जाएगा, आप रीजनल लेवल पर अच्छा किए हों या स्टेट लेवल या नेशनल लेवल पे किए हों, सीनियर जूनियर सब जूनियर लेवल पे अगर किए हों तो भी उस केस में आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। एक बात और बता दें कि इन सब में दो सीट जो है आ, मतलब फिक्स है, मतलब स्पोर्ट्स के थ्रू सिर्फ दो सीट्स फिक्स हैं जो आपको Jamia में एडमिशन मिले। जिससे मान लिया स्पोर्ट्स कोटा के थ्रू जो अप्लाई करेगा उसमें भी चेक किया जाएगा, सिर्फ दो सीट्स। अब हम आगे बात करते हैं कि किस में क्या कुछ है। जैसे अगर हम ऑलरेडी आपको नर्सरी में आपका सीट्स बता दिए, और ऐसे मैं बताना चाहूँगा कि नर्सरी का जो सीट्स था वो वन फोर्टी था, और अगर हम प्री की बात करें तो प्री का फोर्टी सीट्स है और क्लास फर्स्ट का आई थिंक थर्टी सीट्स है। तो एक बार क्रॉस चेक करना पड़ेगा, लेकिन ज़्यादा सीट्स नहीं है, इसलिए आपको पहले चेक कर लीजिएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं।
सो, अब हम थोड़ा सा सीट्स को लेकर बता दें कि किसमें कितने सीट्स हैं। अगर आप क्लास सिक्स में एडमिशन चाहते हैं तो AMU का सॉरी Jamia के अंदर से फोर्टी सीट्स हैं, बट अगर नाइन्थ का एडमिशन चाहिए तो देखिए सीनियर सेकेंडरी में थर्टी सीट्स है और सैयद आबिद में हंड्रेड सीट्स है और टू हंड्रेड सीट्स है गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी के। अगर टोटल देखा जाए तो थ्री हंड्रेड थर्टी सीट्स है सिर्फ क्लास नाइन्थ के अंदर। अब वही अगर हम बात करें इलेवन साइंस के अंदर तो देखिए और सीट्स कम हैं। इलेवन साइंस में फोर्टी सीट्स हो गया, सीनियर सेकेंडरी में ट्वेंटी सीट्स हो गया सैयद आबिद में, और फिफ्टी सीट जो हुआ वो हुआ Jamia गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी में। अब इसमें देखा जाए तो वन हंड्रेड टेन सीट्स मात्र है इलेवन साइंस में। वही इलेवन कॉमर्स में आप देख सकते हैं, इस और इलेवन आर्ट्स में थर्टी सीट्स हो गया सीनियर सेकेंडरी में, फिफ्टी सीट्स हो गया आपके सैयद आबिद में, और एटी सीट्स हो गया गर्ल्स सीनियर सेकेंडरी में। अब इसमें अगर देखा जाए तो टोटल कितना सीट हुआ, वो हो गया वन सेवेंटी के आसपास में, वन सेवेंटी के आसपास में आर्ट्स में हो गया। और वही कॉमर्स में देखा जाए तो वन हंड्रेड फोर्टी सीट्स हुआ। अब इसका क्या मतलब, मैंने आपको पहले ही बोला कि वहाँ पे पांच School है और पांचों School में क्लासेस का या फ़ी को लेकर भी डिफरेंसेस है। जैसे सिंपल सी बात है, अगर आप फर्स्ट मतलब सीनियर सेकेंडरी में कम फ़ी लगते हैं, उससे ज़्यादा आपका सैयद आबिद में लगता है, बस ये फ़र्क है, बाकी पढ़ाई लगभग कॉमन ही होती है। चलिए, तो ये हो गया, ये मैंने आपको सीट्स के बारे में बताया। और हॉस्टल को लेकर मैं फिर से बता दूँ, प्री नर्सरी और फर्स्ट वालों को कोई हॉस्टल नहीं मिलता है। सीट्स को लेकर देखिए, हाँ मैं जो पहले बता रहा था, जो कई लोग सीट्स को लेकर पूछ रहे थे, प्री में थर्टी फाइव सीट्स है, क्लास फर्स्ट में फोर्टी सीट्स है। क्लियर हो गया होगा मेरे ख्याल से। और नर्सरी में पहले ही बताए थे कि सीट्स कितने, ये आपको क्लियर हो चुका होगा। अब हम आते हैं एज लिमिट को लेकर कई लोगों का सवाल था। तो देखिए नर्सरी, खासकर प्री नर्सरी और फर्स्ट के हिसाब से बात करें तो आपका जो बर्थ सर्टिफिकेट होगा उसमें जो एज लिमिट होगा तीन से चार साल के बीच में, अब ये इसके बीच में रहेगा तो भी आपको मिल सकता है। मतलब आज के हिसाब से, करंट ईयर के हिसाब से, मतलब टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर के हिसाब से आपका एज, आपके बच्चे का एज तीन से चार साल का होना चाहिए पहला। प्री में अगर चाहिए तो, तो फोर टू सिक्स, और अगर क्लास फर्स्ट में चाहिए तो फाइव से सेवन ईयर के बीच का होना चाहिए एज लिमिट। किन बच्चों का, जो प्री नर्सरी फर्स्ट में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो मैंने आपको बता दिया यहाँ पे अच्छे से। अब उसके बाद हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, इसको बोलते हैं, या क्वालिफाइंग या ग्रेड कह लीजिए या मार्कशीट कह लीजिए, उसमें कितने परसेंट होना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। बेसिकली आपका जो ग्रेड चेक किया जाता है, जिन स्टूडेंट को नाइन्थ या सिक्स में एडमिशन चाहिए उन लोगों का, वैसे सॉरी नाइन्थ और एलेवेंथ में एडमिशन उनका ग्रेड चेक किया जाएगा। सिक्स वालों को ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, बट हाँ फिर भी एटलीस्ट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट होना चाहिए। चलिए बात करते हैं, नाइन्थ में एटलीस्ट फोर्टी वन परसेंट होना चाहिए, मतलब नाइन्थ का आपका जो मार्कशीट है एटलीस्ट फोर्टी वन परसेंट होना चाहिए। इलेवन आर्ट्स में भी इन्होंने फोर्टी वन परसेंट का ही रखा है, इलेवन कॉमर्स में इन्होंने फिफ्टी वन परसेंट का रखा है, और इलेवन साइंस वालों को इन्होंने सिक्सटी वन परसेंट रखा है। अगर सिक्सटी वन परसेंट से कम है तो आपको एडमिशन इलेवन साइंस में नहीं मिलेगा। कॉमर्स में फिफ्टी वन परसेंट होना चाहिए और आर्ट्स में फोर्टी वन परसेंट होना चाहिए। इसमें भी उन्होंने कुछ स्पेसिफिकेशन दी है, जैसे कि आर्ट्स में इंग्लिश में कम से कम फोर्टी वन मार्क्स होना चाहिए, कॉमर्स में भी कम से कम इंग्लिश में फोर्टी वन परसेंट होना चाहिए, और साइंस में कम से कम सिक्सटी वन परसेंट मार्क्स होना चाहिए। ये हो गया आपका क्या एलिजिबिलिटी। आपके ये मार्कशीट चेक किए जाएंगे, क्योंकि मार्कशीट में होता है। एक बात और, कई लोग बर्थ सर्टिफिकेट लेकर कंसर्न रहेंगे। अगर अभी के डेट में आपके बर्थ सर्टिफिकेट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन एडमिशन जिस टाइम मिलेगा उस टाइम आपको बर्थ सर्टिफिकेट लेकर जाना पड़ेगा, तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो ये बेसिक डिटेल जो था मैंने आपको बता दिया एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड। दूसरा मैं ये भी बताना चाहूँगा कि जो पेपर होते हैं, क्वेश्चन पेपर होते हैं, वो तीन लैंग्वेज होते हैं, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू। तो इट्स अप टू यू किस पेपर किस लैंग्वेज में देना है आपके ऊपर है, वो ऑप्शन आता है कि आपको किस पेपर में देना है। इसके अलावा टेस्ट सेंटर के रहा सवाल बात करें तो टेस्ट सेंटर जो होगा वो आपका दिल्ली में होगा, इसके अलावा कहीं नहीं होगा, दिल्ली में ही आपका सिर्फ पेपर होता है Jamia का। साथ ही ये भी मैंने पहले ही बोला था, देखिए इंग्लिश, हिंदी, उर्दू तीन लैंग्वेज आपका पेपर होता है। और इसके बाद पेपर की अगर बात करें तो चाहे सिक्स का दें, अच्छा अब आपको ये बात ऐड नहीं किया, जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि सिक्स में, नाइन्थ में या एलेवेंथ में एडमिशन चाहिए तो इन तीनों में यानी eleven science, arts and commerce में जो एडमिशन होता है वो एंट्रेंस के बेस पे होता है। मतलब टेस्ट होगा, कोई इंटरव्यू नहीं होगा। टेस्ट के बेस पे जो भी मार्क्स आएंगे उसी के बेस पे जो टॉप मोस्ट मार्क्स यानी सबसे ज़्यादा इसका मार्क्स आएगा उन स्टूडेंट का एडमिशन मिलेगा, ठीक है। Entrance base pre nursery first में जो है तो ये हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट बात करें तो पहली बात ये कि आपका जो पेपर होगा वो दो घंटे का पेपर होगा पहला, उसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। तीसरा ये कि ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर रहेगा, आंसर मतलब थ्योरी नहीं, ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर रहेगा। ये सारी चीज़ें रहेंगी, कोई निगेटिव मार्किंग नहीं। हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर रहेगा। अब पूछेंगे हंड्रेड मार्क्स में क्या क्या पूछेगा वो आगे डिस्कस करते हैं। ये बेसिक जो था मैंने दे दिया, वीडियो एक बार नहीं समझ में दोबारा देख लीजिएगा, अल्टीमेटली फ़ायदा आपको ही मिलेगा। ये हो गया। अब आप कहेंगे कि, कि पेपर में क्या क्या पूछा जाएगा, तो जो स्टूडेंट सिक्स के लिए देना चाहते हैं उनका ई वी एस फिफ्टी मार्क्स का, मैथ पच्चीस मार्क्स का और इंग्लिश जो है पच्चीस मार्क्स का, टोटल हंड्रेड मार्क्स का पेपर रहेगा। और हंड्रेड मार्क्स का पेपर और हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा क्योंकि एम सी क्यू है। वही जो स्टूडेंट नाइन का देना चाहते हैं वो देख लीजिए, इंग्लिश से पच्चीस, मैथ भी तीस होगा, साइंस से ट्वेंटी फाइव, सोशल साइंस से twenty, hundred question. Eleven science का देखिए twenty five English, G K ten, fifteen physics, fifteen chemistry, fifteen biology, maths जो है ट्वेंटी, ये भी टोटल हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। वही अगर आर्ट्स की बात करें तो टोटल हंड्रेड, जिसमें सिक्सटी मार्क्स का सोशल साइंस रहेगा और जी के पंद्रह मार्क्स और इंग्लिश का ट्वेंटी फाइव मार्क्स। इलेवन कॉमर्स का भी सेम सीन है। हाँ, मैं ऐसा ज़रूर कहना चाहूँगा कि ऑलरेडी जो है इलेवन साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स और नाइन्थ के लिए, इन सब के लिए बैच चलाया जा रहा है क्रैश कोर्स, और बड़े ही नॉमिनल चार्ज पे ऑफर रहेगा। आज के लिए जो स्टूडेंट ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर है seven four seven nine four five seven four four two, आप व्हाट्सअप करके बैच ज्वाइन कर सकते हैं। बड़ी ही बेहतर और बढ़िया से बैच चला चल रहा है। तो ये बेसिकली मैंने आपको डिटेल में बता दिया, सिलेबस को लेकर, एग्जाम पैटर्न को लेकर, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर, ये सारी चीज़ें। अब हम सिलेबस के बारे में बात करते हैं और दूसरा कई लोगों का सवाल है एज लिमिट के बारे में। तो अब एज लिमिट के बारे में मैं, मैं क्लियर, देखिए ऑलरेडी मैंने प्री नर्सरी और फर्स्ट का जो है एज लिमिट क्लियर कर दिया है कि प्री का कितना था तीन से चार और नर्सरी के, सॉरी मैं फिर से करेक्ट करूँ, नर्सरी का जो एज लिमिट था वो था आपका तीन से चार, और वही अगर हम प्री की अगर बात करें तो ये जो जो था वो चार से छः, मतलब फोर से सिक्स ईयर के बीच एज होना चाहिए। नर्सरी, प्री और फर्स्ट की अगर हम बात करें तो इसका जो एज लिमिट बोला था उसने वो क्या था, वो था फाइव से सेवन ईयर, इसके बीच में आपका एज लिमिट होना चाहिए। अब हम ये नर्सरी, प्री और फर्स्ट के बारे में बता दिया। अब हम बात करते हैं क्लास सिक्स के लिए। सिक्स हो गया, नाइन्थ हो गया और एलेवेंथ हो गया। तो रहा सवाल सिक्स का, इसका जो एज लिमिट मैंने निकाला है, सिक्स का जो एज लिमिट है वो टेन से ट्वेल्व ईयर, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और वही अगर नाइन्थ की बात करें तो नाइन्थ का जो एज लिमिट है थर्टीन से फिफ्टीन ईयर, और अगर इलेवेंथ की बात करें तो फिफ्टीन से नाइनटीन, ये आपका एज लिमिट होगा। फिफ्टीन से नाइनटीन के बीच में एज लिमिट हो आपका एलेवेंथ में एडमिशन के टाइम में कम से कम फिफ्टीन ईयर होना चाहिए। वही नाइन्थ की बात करें थर्टीन फिफ्टीन और टेन से ट्वेल्व क्लास सिक्स के लिए, ये एज लिमिट मैं बता रहा हूँ। अब आपके सवाल होंगे सिलेबस, तो आप यहाँ पे लॉजिकल सोचिएगा, लॉजिकल नहीं, क्योंकि आप लोग मुझे लगता है पूरा एंट्रेंस तक आप इसी सवाल में रहेंगे कि आपका सिलेबस क्या है। ये घूमने से फार बेटर है कि जो आप सजेस्ट किया जा रहा है उस पर ध्यान दीजिए और समझिए क्या कहा जा रहा है। सिलेबस की बात करें तो चाहे कोई बच्चा सिक्स में एडमिशन लेना चाहता हो, नाइन्थ में या एलेवेंथ में एडमिशन लेना चाहता हो, उनके सिलेबस क्या होंगे। हालांकि हमने सिलेबस ऑलरेडी डाला है, ग्रुप में डाल चुके हैं, पर कोई बात नहीं, हम आपके टॉपिक वाइज सिलेबस जो है, टॉपिक वाइज सिलेबस हम आपको एक वीडियो बनाएंगे, उसमें मेंशन कर देंगे, आप देख लीजिएगा। चलिए फिलहाल हम सिक्स के बारे में ही बात करें। देखिए सिक्स में क्या कह रहे हैं कि class class six based on CBSE syllabus of class fifth, मतलब सिंपल सी बात है, एनसीईआरटी जो क्लास फिफ्थ का है उसको पढ़ लीजिए, और ऑलरेडी सीबीएसई के वेबसाइट पे क्लास सिक्स का, सॉरी क्लास फिफ्थ का सिलेबस है, तो सीबीएसई की वेबसाइट से डाउनलोड कर लीजिए। वरना ये है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स जो व्हाट्सअप हम वहाँ पे भेज देंगे, वहाँ से भी आप एसेस कर सकते हैं। दूसरा क्लास नाइन का रहा सवाल, तो क्लास नाइन का भी देखिए, मतलब आप इस बात को नोटिस करिए, समझिए ये कौन से सिलेबस को फॉलो कर रहा है, सीबीएसई का जो सिलेबस उसको फॉलो अप कर रहा है, तो उसको पढ़ लीजिए। अब इसमें अब इसमें भी कोई प्रॉब्लम है तो बताइए। अब इसके सिलेबस आपको कहाँ मिलेंगे, तो सीबीएसई की वेबसाइट पे भी, वरना वीडियो वरना इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, मैं वहाँ सेंड कर रखा हूँ, वहाँ से आप एसेस कर लीजिएगा। ये हो गया आपका सिलेबस के बारे में। अब इसके बाद फिर उसी सिलेबस में जो भी होगा, अब इसमें सिलेबस को लेकर कई सारे लोगों का उल्टे सीधे सवाल हैं कि जो डिलीटेड पोर्शन है उससे पूछा जाएगा नहीं पूछा जाएगा, तो ये जो बच्चे एंट्रेंस दे रहे उन्हें ही पता चल पाता है या उन्हें ही मालूम है, हर किसी को नहीं मालूम है। लेकिन मैं आपको जरूर यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि आपको कैसे पता चलेगा, आप नए हैं, आपको कैसे पता चलेगा डिलीट है या नहीं। तो आप क्या करिए, पहले पाँच साल का पेपर ही सोल्व कर लीजिए। ऐसे करंट ईयर का भी सोल्व कम से कम हम अगर आप तैयारी कर रहे हैं Jamia का तो पाँच साल का पेपर सोल्व करिए। पेपर एसेस करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो व्हाट्सअप नंबर मैंने बताया, हालांकि बहुत जल्द एक वेबसाइट लॉन्च हो जाएगा, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वरना यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट भी पता चल जाएगा, या फिर आपको वेबसाइट के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिख, मतलब हम आपको अपडेट कर देंगे। आप चाहें अगर आपको अभी पेपर नहीं मिला तो आप व्हाट्सअप कर लीजिएगा seven four seven nine four five seven four four two, ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पर व्हाट्सअप कर लीजिएगा, आपको पेपर मिल जाएगा।
तो ये तो चलिए पेपर हो गया, क्योंकि तैयारी करने के लिए आपके पास सिलेबस और पीवाईक्यू को होना बहुत ज़रूरी है, ये है तो आपका आराम से हो जाएगा। अब हम आप बात करते हैं कि पेपर कैसा रहेगा, चाहे वो सिक्स के स्टूडेंट हो, नाइन के स्टूडेंट या इलेवन के स्टूडेंट हो। आप ये देखिए कि एक क्वेश्चन रहेगा और उसके चार ऑप्शन रहेंगे, जो करेक्ट रहेंगे उसको आपको कलर करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि एग्जाम हॉल में आपको एक ओ एम आर शीट मिलेगा, आप सुने ही होंगे, हालांकि वीडियो बनाया जाएगा ओ एम आर शीट कैसे फिल करना है, बट एक ओ एम आर शीट मिलेगा, उसमें आपको जो करेक्ट आंसर वो कलर होगा, यहाँ से क्वेश्चन देखेंगे और ओ एम आर शीट पर आपको डायरेक्ट कलर कर देना होगा जो करेक्ट आंसर होगा। जैसे ओ एम आर शीट का सैंपल इन्होंने दिया भी है। अच्छा देखिए कलर कैसे करेंगे, तो इस फॉर्मेट में आपका होना चाहिए, ये नहीं कि आगे पीछे कुछ भी कर दें, मतलब कंप्लीट कलर होना चाहिए, जैसे मैं देखिए मैं कंप्लीट कर दिया कि नहीं, इस टाइप से होना चाहिए। अब इसका नेक्स्ट बात करें तो फ़ी रिलेटेड कुछ जनरल गाइडलाइन है, ये खैर उतना ही पर हम बताएंगे कि फ़ी कितना लगता है वो भी हम बताएंगे। अब देखिए यहाँ कि आपका अगर आपका एडमिशन कहाँ होता है, Jamia School में, तो फ़ी कितना लगेगा। फ़ी की अगर बात करें यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे ये रहा फ़ी थर्टी सेवन हंड्रेड या फिर ऐसे कहिए three thousand seven hundred twenty five rupees लगेंगे। सभी के लिए फ़ी कॉमन है। कौन कौन सी क्लास के लिए आप देखिए यहाँ पे क्लास नाइन तक का जो फ़ी है या क्लास टेन या इलेवन ट्वेल्व, इन सब का जो फ़ी है वो कॉमन है, अलग नहीं है। अच्छा नहीं नहीं, थोड़ा सा डिफरेंसेस है। देखिए पहले क्लास मतलब ये कहिए कि वन टू नाइन तक का जो फ़ी है क्लास फर्स्ट के लिए या नाइन तक का जो फ़ी है वो आपका three thousand seven twenty five rupees है। वही अगर आपका एडमिशन क्लास मतलब एलेवन से eleven sorry nine to ten मतलब नाइन तक हुआ, टेंथ का जो फ़ी है वो ज़्यादा, उससे थोड़ा ज़्यादा लगेगा। और एलेवन की बात करें तो ये है, और ट्वेल्थ का फ़ी जो ये लगेगा, मेरे ख्याल से ये आपका फ़ी हो गया। और आप ये नोटिस ये करिए कि ये जो फ़ी है वो एनुअल फ़ी है, मतलब साल में एक बार पेमेंट करना पड़ेगा। और ये इन्होंने इस तरीके से फॉर्मेट दे रखा है, तो ये फ़ी स्ट्रक्चर हुआ। फिर से समझिए, चाहे अगर आपका नाइन्थ में एडमिशन होता है या सिक्स में होता है तो आप कितना पे करना पड़ेगा, आपको three thousand seven three thousand seven twenty five rupees pay करना पड़ेगा। ये यहाँ पे आप देखिए इन्होंने एनुअल फ़ी के हिसाब से बता ही दिया है। मैं फिर से कई बार कंफ्यूज हूँ यहाँ पे। देखिए ये जो फ़ी है जिनका आ, मतलब सीनियर सेकेंडरी School में एडमिशन मिलता है उनका फ़ी है, ठीक है। पर ये जो सेल्फ फाइनेंस जो मैंने नाम लिया था, self finance Syed Abid senior secondary school का, उसका जो फ़ी है वो देख लीजिए, twenty nine hundred sorry twenty nine thousand twenty nine thousand eight hundred आपको ईयरली पेमेंट करना पड़ेगा। तो आप यही देखिए, मैंने बोला था ना कि सीनियर सेकेंडरी और सेल्फ फाइनेंस में फ़र्क यही कि आपको फ़ी ज़्यादा पे करना पड़ेगा, सेल्फ फाइनेंस ज़्यादा पे होना इसमें कम होता है। सेल्फ फाइनेंस मात्र देखा जाए तो फोर थाउजेंड है और इसमें अगर देखा जाए तो मान लीजिए थर्टी थाउजेंड है, ये डिफरेंसेस है। हाँ, अगर आपका सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन मिलता है तो आप दो टाइम में पेमेंट कर सकते हैं, इन्होंने पेमेंट का सीन बता रखा है, ये हो गया। तो लगभग मैंने ज़्यादातर चीज़ें आपका क्लियर कर दिया है, मेरे ख्याल से अब कोई और डाउट नहीं होना चाहिए। और अगर अभी भी डाउट है तो वीडियो द्वारा द्वारा देखिए, समझने की कोशिश करिए, क्योंकि कई बार मैंने आपको क्लियर किया है। अब इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं हॉस्टल फैसिलिटी, हॉस्टल किसको किसको मिलेगा, क्योंकि सबसे पहला कंसर्न हॉस्टल ही होता है। Jamia में एडमिशन लेना में भी आसान हो, लेकिन उससे ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम होता है स्टे करना है कि स्टे कहाँ करा जाए। तो वो इस ये चीज़ सोचकर आप Jamia में एडमिशन लीजिए।
कहीं ऐसा ना हो कि आप एडमिशन ले लें और आपके साथ फिर रहने में प्रॉब्लम हो, तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं। मैं पहले ही बता दूं कि जिस भी स्टूडेंट का अगर हॉस्टल चाहिए तो खासकर क्लास नर्सरी, प्री और फर्स्ट को तो हॉस्टल मिलेगा ही नहीं मिलेगा, पहला। अब यहाँ पे हॉस्टल किनको मिलेगा यहाँ पे बता दिया गया है। जैसे पॉइंट नंबर वन ये कह रहा है कि Jamia provide limited hostel accommodation for the out station male student of its school from six to twelve. मतलब Jamia जो है कुछ लिमिटेड स्टूडेंट को ही क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक के बच्चे को, ये इसका ये मतलब है कि क्लास सिक्स में भी हॉस्टल मिलता है बट कुछ लिमिटेड स्टूडेंट को ही मिलता है हॉस्टल। पहली बात ये हो गया। दूसरी बात ये, अच्छा ये जो है बॉयज़ के लिए है, अभी देखा ये बॉयज़ के लिए, मतलब बॉयज़ को हॉस्टल क्लास सिक्स से लेकर के समझिए कि ट्वेल्थ तक अगर पढ़ते हैं तो सिक्स में भी मिलेगा, सिक्स में मिल जाएगा, नाइन्थ या नाइन्थ में मिल सक मिलेगा, एलेवेंथ में मिलेगा। लेकिन ये भी बताते हैं कि हर किसी को हॉस्टल मिल जाए ये ज़रूरी नहीं है, लिमिटेड ही सीट से, इसलिए कुछ लिमिटेड लोगों को ही मिलता है। तो कोई गारंटी नहीं है कि आप अगर हॉस्टल आप Jamia में एडमिशन ले रहे हैं तो आपको हॉस्टल मिल ही जाए, क्योंकि ये लिमिटेड बता रहा है, पहला। दूसरा फिर सवाल होगा, अच्छा ये बॉयज़ के लिए। दूसरा गर्ल्स की अगर बात करें तो गर्ल्स उन गर्ल्स स्टूडेंट को हॉस्टल मिलेगा जो एलेवेंथ में जिनका एडमिशन होता है, मतलब एलेवेंथ में एलेवेंथ से नीचे, चाहे वो सिक्स को हो नाइन को हो, इनमें से किसी भी गर्ल्स स्टूडेंट को हॉस्टल नहीं मिलता है। ये इनके रूल्स हैं, तो इस बात को समझ लीजिए। हॉस्टल किसको मिल रहा है? मेल को सिक्स सिक्स से मिल रहा है, मतलब six seven eight nine ten eleven twelve. But अगर हम गर्ल्स की बात करें यानी फीमेल, इनका एलेवन से स्टार्ट है, उससे पहले हॉस्टल नहीं मिलता है, तो उसके लिए भी आपको इंतजार करना पड़ सकता है। तो ये हो गया बेसिकली हॉस्टल के बारे में। सो ये आपका हॉस्टल का मामला रहा। अब फिर एक सवाल होगा कि हॉस्टल का फ़ी पेमेंट कितना करना पड़ता है, तो हॉस्टल का फ़ी तो पेमेंट करना पड़ेगा लगभग, यहाँ पे शायद अगर मेंशन हो तो ठीक है, वरना मैं आपको भी बताता हूँ। ये कॉमर्स ग्रुप में, में कुछ मेरिटोरियस स्कॉलरशिप भी वहाँ पे है। हाँ, यहाँ पे N C C N S है जो उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, जो मैंने डिक्लेरेशन ये अलग चीज़ है, इसको ये रहा ओ एम आर शीट। इस तरीके का आपको एम आर शीट रहेगा एग्जाम हॉल में, जो आपको आ, आपको यहाँ पे क्या क्या ओ एम आर शीट पे ज़रूरत पड़ता है, कैंडिडेट का सिग्नेचर, इन्विजिलेटर का सिग्नेचर और इन्विजिलेटर का नाम मेंशन होता है। खैर ये एग्जाम के टाइम का सीन है, तो आपको इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब क्योंकि यहाँ पे हॉस्टल का फ़ी मेंशन नहीं है, बट मैं आपको इन शॉर्ट बता दूँ कि हॉस्टल का फ़ी जहाँ तक मेरे पास अभी तक अपडेट है, आपको एक साल का कम से कम फिफ्टीन थाउजेंड जो है वो हॉस्टल का फ़ी है, और बाकी जो है खाने का जो है वो twenty two twenty six hundred monthly है, तो उस हिसाब से मल्टीप्लाई कर लीजिए, ऑलमोस्ट एक साल का फोर्टी थाउजेंड के आसपास चला जाता है, फोर्टी या थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास में। सो ये रहा आपका हॉस्टल के साथ हॉस्टल वालों को पेमेंट का सीन। डिटेल वीडियो था, मेरे ख्याल से आपको कोई डाउट्स नहीं रहा होगा, मैंने ज़्यादातर डाउट्स क्लियर कर दिया है। वीडियो अच्छा लगा, लगा और ज़रूर अच्छा लगा होगा क्योंकि मैंने सारे डाउट्स इसमें क्लियर किया है। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और जिसको भी ज़रूरत हो उसको शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा कोई भी इस, इससे रिलेटेड अभी भी डाउट्स क्वेरी है कमेंट कीजिए, और AMU Jamia की ओर से कोई भी updates आता है उसको लेकर अपडेटेड इंग्लिश चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही मैंने ये भी बताया है कि फॉर्म्स को लेकर क्या क्या डॉक्यूमेंट लाएंगे, एडमिशन को लेकर क्या क्या डॉक्यूमेंट लाएंगे, उस पर मैंने वीडियो बनाया है, वरना आने वाले टाइम में उस पर भी वीडियो बना दिया जाएगा। और जिस भी स्टूडेंट को क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सअप नंबर है, उससे ज्वाइन कर लीजिएगा। जिस भी स्टूडेंट क्वेश्चन पेपर चाहिए हो वो भी व्हाट्सअप कर लेंगे। Thank you.